आपना अरे काका देन एक बस यहां लगी हुई है ताफी सारे हैं अरे पानी प्राइब पानी पानी तो यह देखे का बस सड़ते यह है कि दो पहे को मत आईएगा एक से लेके धाई बजे तुम सामने में है खातरों के खिलाड़ी है मैंना वासी देखा हुआ था मैं से दीख रहे हैं पानी कंदर ज्वारी है गुड़ मॉनिंग गाइस वेलकम बाइक मैं यूट्यूब चैनल वी लॉक्स रॉल्ट एक बड़ पिड़ी से आप सभी का स्वागत है काईस तो आज मैं आप लोगों को न कि अगर आप भिलाए राजनान गाओं बिलासूर या फिर रायपूर से ही जाने चाते हैं बहुं सारे लोग ऐसे भी है ना जिसको पता ही नहीं कि वहां तक हम कैसे जा सकते हैं तो यह वीडियो उन लोगों के लिए है प्रॉपर मैं इस पर जानकरी देने वालों कि आप कै सकते हैं सारी जानकर को इस वीडियो में मिल जाएगी तो अभी मैं घर से निकल गया हूं यह रामना कर जाने वाली रूट है जो की फाइवे में ही जोड़ती है पावर हाउस तरफ में सुपेला साइट में क्या है कि बहुं ज़्यादा डश्ट और वर्बिस का काम चल रहा है पहुं ज़्यादा डश्ट टूडता है इस वजह से वाली रूट में लिया नहीं यह अंदर ही अंदर लेके जाती है ब्रेकफास्ट भी करना है भूख लगी हुई है सोच रहों कि इटली या फीर खा लेता हूं सुबरे सुबरे ओली खाने का बिल्कुल भी मननी है मेरा पारास होते हुई निकलना है देन ब्रेकफास्ट में देख रहा था लेकिन मुझे मिल नहीं पाया रीजन क्या था कि जहां पर मैं खाता था ना वह दुकान अभी खुले नहीं है हो सकता है कि आज ना खुले हो और यह है न्यू बसंद वेमन करके लगा हुआ है मूवी पा आधा दूरा है वजह से ना रैपूर जाने में ना दस बल मुझे ना सोचना पड़ता है एक तो भाई रूट इतना गंदा है ना कि आपके जो भी टी-सर्ट है या सर्ट है ना वह सिर्फ आने जाने में पूर ऐसी कि तैसी हो जानी है और दूसरी बात यह है कि इतना ट्रा ट्राफिक मिलता है ना भाई कम से कम नहीं तो 15-20 मिनट तूसी में खफत हो जाता है मैं भिलायतीन पहुंच चुका हूं यहां भी मार्केट अभी ओपन हो रहे हैं हुए नहीं है और देख रहा हूं कहीं ब्रेकफस्ट मिल जाए यह बिक बंद है वैस तो यहां पे इटली जी को ले लिए हैं हमारे राइट से में देखेगा दी मार्ट है चरोदा का की देखी रहे हैं दी मार्ट सुनसान पड़ा हुआ क्योंकि अभी सुपेरे का समय है नौ बच के दस मिनट हो रहे हैं अभी हम लोग पहुंच गये हैं ताटी बंचोंप के देन मारे पास में दो आपसन है या तो मैं सीटी होते हुए निकलूं या तो फिसीटी को क्रॉस करते हुए आप लोग अपने डिसीजन को लीजिएगा तो अंदर मागर जाओंगा ट्राफिक सिगनल से परहसान हो जाओंगा क्राफिक क्राउड रहे हैं अभी आप इस वर्क का समय है सभी का बाहर से निकल जाता हूँ आप नारे का का रहाँ पूर क्रॉस कर रहे हैं अगर आप सीटी से आते हैं तो वाली रूट से आएंगे चलो सीगनल ओपन हो गये हैं देन सिधा ही चलना भी फिलाल के लिए सामने में मैगनोटो मौल आएंगे एक ये मौल है एक सामने में भी मौल है आगे चलकर लेकिन यह बहुत आप से माड़u और रुड्पूर मौल मौल और थूसरा है अबुजा यह देख यहां पे लिखा है नवारायपूर देन यहां से जंगव सफारी होगा 12-15 km आसपास 17 km है वहां पे लिखा हुआ 17 km और यह सुंदर से बना हुआ है यहां है अंदर में नो आडिया देन कभी मौका मिलेगा तो यह पर जाने के कोशिस करेंगे अंदर देन यह जी रूट है न यह सिधा लेकि जाती है आरंग राइगार आरंग का तो मैंने अल्रेडी वीडियो बना रखा है देन अभी नायरापुर के और चलते हैं और यहां तक लाके छोड़ देगी पुर्खोती मुक्तांगन या फी नया राइपूर यह दोनों के लिए सिटी बस चलते हैं रेलवे स्टेशन से ही आपको मिल जाएंगे यहां पर लिका अंतराष्टी क्रिकेट स्टेडिया रफ को जाने करी दिया हुआ है तो अभी तो फिल सफारी यहां से 13 किलिमेटर है सिटी बस आपको देखने को मिलते ही रहेंगे यह है केंटिंग चाया नास्ता के लिए सफाई करमचारी लोंग सफाई कर रहे हैं अच्छा मेंटेन करके रख रहे हैं काफी साफ सुझ रही है ओरूट देख रहे हैं पुरा खाली खाली रूट है तो यहां भी चॉंक जासा है कहीं मुड़ना नहीं है सिधे इसिदा सिदाए चलना है माना तरफ से भी direct आ सकते है क्योंकि मैं माना गया हूँ था ना तो वहां पर भी board mansion था माना से direct सीधा है यहाँ से दीकर मुक्तांगन यहाँ से भी अपन जा सकते हैं यहाँ पर flat बने हुए है 1BHK, 2BHK यहाँ पर एक chalk है यहीं से हम लोगों को राइट लेना है यहां पर वन भाइसा बना हुआ है सिदा नहीं जाना है मूड जाना है यहां से दिखाए दे रहा होगा आफ लोगों को वन भाइसा सिदा यहां से तीन किलमुटर है शलो यहां पर पेट्रोकम तो है कम से कम तो एक और चौक मिला है, वहां से हम लोगों ले लिया है, लेप्ट लेने के बाद मैं यहां पर हमें फिर से राइल लेना पड़ेगा, और वो सामने में नजरा रहे हैं, जंगल सफारी, तो यह देखें, टिकेट काउंटर आगे साइड में है, गाड़ी पार्क यहीं पर करन बाइक का टिकेट लिया हुआ है, जो की 20 रुपे चार्जेस हैं, भाई 10 रुपे हुआ करते था, आज 20 रुपे हो गए हैं, ज्यादा कोई लोग नहीं आ पारे हैं, ज्यादा लोगों को जान करी भी नहीं है, कि अभी जंगल सफारी ओपन है यह नहीं है, यहां पे आप ल अंगन भाई जो की उडिसा से आए हैं, पीके व्लोक जो अभी इंट्रो चालू कर रहे हैं, आप लोग जानते ही हैं पीके व्लोक को, तो चली टिकेट लेते हैं, क्या प्राइज आप लोगों को बतलाते हैं, देख लीजेगा, यह सब लागू होते हैं, चार्जेस भी देखें बेक छोड़ने वाले अंदर में, यहां पर हैलमेट रखते हैं, यहां पर अपने को टिकेट दिखाना होगा, यह देख हो हैं तीजी इसमें पैर रखे जाना होगा और गईस अगर अब खाने पिने के समागरी लेके आते हैं तो बता दीजेगा यहां पे कोई रोख टुक नहीं है बस आपको पेपर दिया जायागा पॉलिथीन अंदर लेके आना मना है काफी सुन्दर से डवलप किये हुए हैं भाई सब हमारे साइड में हैं यहां पे लिखा हुआ है जंगा सफारी मुलब कि यह एरिया आप लोग घूम सकते हैं अगर फोटोग्राफिक के सोकीन है मैंसे कितने सारे लोग जानते हैं इनके बारे में हमें कमेंड करके ज़रू बताइएगा तो यह देखिए सामने में वेटिंग हॉल देखते हैं गाड़ी लगी है यह नहीं और यहां पर तिकेट दिखाना होगा हम लोगों को यहां भी केंटिंग दिया हुआ है तो यह अच्छी बात है आते सांती हम लोगों को बस मिल गया बैठते हैं बाई यह वाला ही बस चल रहा है जो मैं बैठने वाला नहीं था इसमें लेकिन क्या करें आप बैठना पड़ेगा अपने को इस तरह से बस है बैठन एक बस यहां लगी हुई है एक बस यह जो भी फिलाल लोग जा रहे हैं उसी में हम लोगों को जाना है गाइस तो अभी हमारी गारी चल पड़ी है जंगा सफारी के लिए यहां पे बोटिंग करने के लिए आप बोटिंग करने के लिए हैं बोटिंग देखते हैं यहा वारे समय देखेंगे वाप्सी में यहां पे आप देख रहे हैं सफारी यह दो आपको नजर आ रहे होंगे अब हम लोग सफारी के लिए जा रहे हैं है को के लिए है इस आप игра के लिए यहां से ऐनना पड़ेगा आते समय देखेंगे अभी ब्रॉपर बीयर बारे हैं एक अच्छा यहां तो यहाँ पे दार् deferral से बराझ 치ma करें DENNIS बालु वालु सोया हुआ है लाई सामने में थेक्टर भी आरे है बालु सोया हुआ था अच्छे से दीफ नहीं रहा था आप लोगों को चलो पुछ तो देखने को मिला है फिलाल के लिए यहां से मोट रहे हैं आई शावास कियों सभी हार है भाई इस तरह से गेट को खोला जाता है देखो यहां से फॉल रहे है यहां यहां देखने को मिलेगा भी है देखो इस फीराण दो देखो एक नजर आ रहे हैं से म Васवास को रहे हैंसार और छिर। उम सं मांस थे रहे हैं क précis divager कि अप्टiver नां कि आयुक्ना कि अपने सारे हरा यहां पर बक्ची भी एगान मुझतेले跃 लेकर चाहिए भी बहुँ सारे लेकर ग्र्षा देखेंगे कि इस आपिसारे हैं गी रहगा prendre के लिछान दिदा लेकर चुह заметारण में तो सेर है, सेर बज़ दिख जाए मुरे तो पानी पी रही है अच्छा नील गा है और कौन सा जानवार देखने को मिलता है अपने को कि अधिदे देखने के लिए हम निगल रहे हैं बाब की लिए कि लिए अब अभी तक तो जानवार देखने को मिले हैं हमें एक निलता है अपां मज़ी आ रहा है जानवर गहना वासता है है यह एक वालू भी आरे नहीं हमें जारती नकाम के वालू आना बाहना है पाक सफरी बाद यहने टाइगार इंचा एरिया फिद्धी अकः फिद्धी अकः और दर सुम्रू सफरी पहुंचने के बाद फिद्धी से रहना अटे से रहना है यह तो फिद्धी अनदर वाजा अधिया जे। एंड गार वाजै ऑना यह वालू छो वालू है यह अधिया अंड वालू होड़ गल्यश्य पीज़ आपिशचर में विद्धी अनदर पकलो पीज़ गया आपिशर फूर चर जान वालू आश्यों यहां पर बहुत हुआ है यह जा रही है कि देख लिए जिए टाइगर कर देख देख रहे ना हैंकर बड़ा है कर देख लिए जो डिए टाइगर hai कर देख अजाय रहे है कर दू सब्सक्राइब करकें आधे आधे खुपर सब्सक्राइब ना सब्सक्राइब करें दो हमारे यह जो है प Дो मैं यह एक प्रिया पांता है यह पानी पानी गास यह देखें कैसा जा रही है अफ़ी है किसले है ऑब यहां से हम लोग दूसरे लोकेशन ने जाए रहे हैं देखते हैं वहां आमें देखने को मिलता हैं यान नहीं गास तो अभी हम लोग लेजन के और आगे बढ़ रहे हैं अबकी बड़े एरिक इसे बेला हुआ है, भाई हे बड़ा जर्टार लिहार हुआ है, लोयन सफारी, गेट यहां फे बंद हो रहा है, अब यहां पर हम इसमत देखते हैं यहाला गेट फुलेगा, जब से टावा है, बड़ लोयन सफारी, इसने नजरें नजर आजाए हमें त भीज्गशन बढ़ दें लेरे व्रें, प्रुडशन आ, लुद्छन को हमका हमें exists अजित बढ़े बीजदे पाद बीजदे जह कर के incredible मादी ने मात्तुरों में का इस जायरा है तर नहीं चाहिए तर नहींग है का विजिद देख लिजिए करें अब दो आपको जिए करने कि लागें आप लोको इस यह यह को जब यह जोनों में जब देख रहे हैं अब हम लोग जू की तरह आ चुके हैं आप लोगों को जूड राने वाले हैं यहीं तो उतनना पड़ेगा वज़ तो अब भी सबनापर रहे हैं आप लोगों को जूड नचालाते है जो फिर णोब बलाते हैं जो बीफ़ पार ही तो यहां Hisya थार यहार से अंदर जाना है है भाई लोग अंदर चले गए हैं पचास रुपर एश्टा लगता है टोटल देश रुपर जो कि मैं आपको प्राइज बतला चुका हूं उसी में इंग्लूड रहता है पैदली पैदल जाना है अपने को यहां पर कोई गाड़ी ना घोड़ा ना कुछ और यह सब नाम है और हमारे मानिसभाई मлекणग फोटो डे रहे हैं अड़े वहाँ यहां फे वाइट टहकर करो क được देखो हो अधे जानवर देखने को मिलते के नहीं कि यहां पे लिखा हुआ है सफेद बाग है अब यह धहें क्यांदार से बना कर रखे हुए हैं वहां पर वाइट टाइग यहां पर दो टाइगर हैं, एक तो भी फिलल लेटा हुआ है, दूसरा पता निह कहीं छुपके बैठा हुआ है, यहां पर यह वाइट टाइगर अभी फिर से उठ चुका है, काफी हेल्दी है, तो गैस चीडिया घर में आपको जानवर दिखेंगे, इसलिए चीडिया घर बनाया गया है, तो आप कभी निरास नहीं होगे, बस सड़ते ये है कि दोपहे को मत आईएगा, एक से लेके धाई बजे तक, क्योंकि ये विसराम करते हैं, आपको सोते हुए दिखाए देंगे, अब यहाँ पर देखते हैं, कौन सा जानवर है इस सेड में, यहाँ पर डिटेलिंग दिया गया है, सी हैं, तो यहाँ पर सी हैं, अब देखते हैं गाइस, यहाँ पर, अच्छा, वो सामने है, यह देखिए, तो यहाँ पर अभी एक सी दीखे हुए हैं, यहाँ पर टोटल तीन है, करके बतलाए हैं, गाइस, तो एरिया की बात करों, तो देखिए, काफी बड़े एरिया में यह बना हुआ है, एच्छान में रहने का जो इस्थान है, वो उस सेड में हैं, अरे भाई साफ, क्या खतनाग दीख रहे हैं, फिर बैड़े गए वहीं पर, क्या खतनाग दीख रहे हैं, वो तो सारा सो रहा है, यह देखे गाइस, रम सामने में हैं, अगर बढ़ते हैं, देखते हैं, क्या देखने को मिलता है हमें, यह वाले सेक्षन में जाके देखते हैं, यहां क्या देखने को मिलता है, यह कांच का बना हुआ है भाई साफ यह, तो चलिए, यहां तो बैठा हुआ है, तो जश्टिस सामने पर ही बैठा हुआ है, और काफी बड़े एरिया में इसको दे दिया है, लेकिन चारो तरफ से प्रैक है, क्योंकि यह चलाइंग मार के बहार निकल सकता है, तो एरिया की बात करूँ तो यह देखे काफी बड़े एरिया में इसको बनाया हुआ है, बहुत खुशूरत सा है, सामने में कांच का पुरा परदा दिया गया है, दोड़ दोड़के जाएं देखने के लिए, तो यहां पे है रोयल बंगाल टाइगर, यहां पे आपका पै काफी धूर में और एरिया की बात करूँ तो काफी बड़े एरिया में बना की रखे हुए हैं, अब थोड़ा सा नजदिक चलते हैं, देखते हैं पास से, बंगाल टाइगर, कैसे चलते हुए आ रहा है, पास से देखने में बहुत खतनाग दिखता है, आई साहाब क्या खत है, और आगे आना चीज़े था, अब लोग खुले में गाइस अगर एक चलांग मार रिखता है, तो अपना काम खतम है, लेकिन नहीं मार पायेगा, डरने वाली की बात नहीं, सेप्ती से बनाया हुआ है, जंगल सफारी, जुह को, जब तो अब आगे बढ़ते हैं, पहले यही क्या है, अच्छा यहाँ पे है हिमालियन भालू, तो यह हिमालियन भालू है सेड में, देख लेते हैं, दीख रहे की नहीं, उस सेड तो बैठा हुआ है, भालू का जो सेक्सन है यह भी काफी बड़े एरिया बे बना की रखे हुए है यह रहा भालू सामने से दीख रहा है उसका चहरा लेकिन पत्थर के पीछे करके अच्छे से दीखने रहा हूँ वहां से हील भी नहीं रहा हूँ यह देखी जीब निकाला क्या खारा तो पता नह लेड गया लेड गया लेड गया देखो कासा असकत चाहरा है पर श्टा में अपने आखों से देख रहा हूँ भाई लकडबग्गा पैनेली हमें देखने को मिल रहा है तो बहुत कम देखने को मिलता है यह यह देखो खत्रों के खिलाड़ी है मैंना वासी देखा हुआ था मैं सेवा ऐसे दीख रहे है यह देखा और पास से दिख ला रहा हूँ आप लोगों को मैं तो देख लीजिए भाई यह आपको देखने को मिलेगा पानी के अंदर में है एक बहार में सहीं से दीख नहीं पा रहा है गईस अब आगे बढ़ते हैं घडियाल तो यहाँ पर घडियाल करके लिखा हुआ है गड़ियाल, यह नजर कहीं नहीं आ रहा है, बिए अगर कोई नजर आता है, अगर कोई देखने को मिलता है Вे, बोट पे लिखा हुआ है, कच्छवआ, बहुत तरी कच्छवे तो गाइस देखिए कैसे कचवा जो है खाना खारी अभी सेवाई दिया गया इसको मगरमच देखने वाले हैं काफी बड़े एरिया में बना के रखे हुए हैं अब यहां पर कुछ लोग देख चुके हैं और कुछ लोग गाड़ी का वेट कर रहे हैं गाड़ी यहीं प्याएगी देख लेते हैं मगरमच अरे श्कस्तामने ही महीं है दोस्तों तो एक ही मगरमच अभी यहां पर दीख रही है देखे पानी का अंदर जा रही है अरे गई अंदर पानी जा रही है तरत वे जा रही है अब हम लोगों का गाड़ी आ चुका है भाई बैठते हैं और निकलते हैं कापी लेट हो गया है फाल बिजने वाला है